अस्सलाम वालेकुम, welcome to Pakistan stocknetis। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आ, दो दिन की छुट्टी के बाद आज वीडियो अपलोड कर रहे हैं जी। आ, यार वो दो दिन जो आ, मैंने गुजारिश की थी कि मैं अवेलेबल नहीं होऊंगा, बेसिकली वो ट्रैवलिंग थी। आ, दो दिन तकरीबन ट्रैवलिंग में ही गुजरे। आ, Pakistan आना था मैंने, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहुंच गया था एक दिन पहले। तो आप तमाम दोस्तों से गुजारिश की थी कि मैंने मेरा प्रोग्राम है कि Pakistan में ऑफिस वगैरह इस्टेब्लिश करने का, तो उसी सिलसिले में ये विज़िट है। तो अभी बहरहाल जो हमारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं वो तो यूके वाला व्हाट्सएप नंबर ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं है। हाँ अलबत्ता यहाँ के जैसे ही कुछ ऑफिस के ख़दो खाल जो है वो नुमायाँ होंगे तो फिर इंशाल्लाह आप तमाम दोस्तों के साथ उसको शेयर किया जाएगा। चलें जी वीडियो की तरफ चलते हैं और थोड़ा सा आज जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं कि मार्केट की क्या पोजीशन है। सुना है जी मार्केट जो है वो बड़े धमाके डाल रही है, तो बड़ा अच्छी बात है जी। एक अपॉर्चुनिटी है और उस अपॉर्चुनिटी का आपको उस अपॉर्चुनिटी से आपको फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहिए। ये बड़ी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। आपको याद होगा कि मैंने मैं अक्सर एक बात कहा करता हूँ कि यार जिस वक्त मार्केट जो है वो अप साइड ट्रेंड में हो उस वक्त शेयर्स को सेल करना, और जिस वक्त मार्केट जो है वो डाउन ट्रेंड में हो उस वक्त शेयर्स को बाय करना, ये बड़े हौसले की बात होती है। क्योंकि अप जाती हुई मार्केट में हमारा बेचने को दिल नहीं करता और नीचे जाती हुई मार्केट में हमारा ख़रीदने को दिल नहीं करता। तो होता ये है कि हम सेलिंग अपॉर्चुनिटी जो है उसको भी मिस कर जाते हैं और जो बाइंग अपॉर्चुनिटी होती है उसको भी मिस कर जाते हैं। तो बहरहाल इंशाल्लाह इसके ऊपर तफसील से कभी बात करेंगे। चलते हैं आगे। लास्ट टाइम जो है जुमे वाले दिन मार्केट ने तकरीबन साढ़े चार सौ पॉइंट जो है वो और डाले हैं। एक अच्छी कंटिन्यूटी है वो। इंशाल्लाह जब हम कैंडल की तरफ जाएंगे तो फिर हम उस चीज़ को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा ग्राफिकल व्यू का थोड़ा सा सॉरी उससे पहले ज़रा सर्किट ब्रेकर को देख लें कि साढ़े चार सौ पॉइंट मार्केट ने डाले हैं तो क्या उसका इम्पैक्ट जो है वो मार्केट पे क्या नज़र आ रहा है। तो वाह जी वाह, वेव्स भी अपर अपर ग्लैब सुना जी, वेव्स ने बड़े धमालें डाली हैं दो दो तीन दिन से। चले यार अच्छा हो गया। आ, तकरीबन काफ़ी दोस्त जो है वो अब मुझे मैसेज ये कर रहे थे जी आपका शेयर नीचे जा रहा है, आपका शेयर नीचे जा रहा है। तो चलें यार, जहाँ जहाँ पर चौबीस पच्चीस पे आपने ख़रीदा था वहाँ पर वापस आ गया है। आगे आप लोग अपना अपना खुद जो है वो देख लीजिएगा कि आपने क्या करना है। आ, वेव्स बहरहाल एक अच्छे वॉल्यूम के साथ हुआ, टीआरजी हो गया। आ, बनीज भी हो गया यार, अच्छा चलो ठीक हो गया यार। फिर आगे चलते हैं, लोअर कैप की ज़रा बात करें। दैट्स अ गुड साइन कि मार्केट जो है वो ऊपर है और कोई एक भी कंपनी जो है वो लोअर कैप में नहीं है, एक अच्छा साइन है। देखिए अब यहाँ पर आप लोग जो है ना वो अपना अपना डिसीजन ज़रूर करें। आ, बाकी इंशाल्लाह जो है देखिए मार्केट जो है वो मैं हमेशा एक बात कहा करता हूँ कि इफ़ और बट के साथ चलती है, तो लिहाजा आपके जितने भी डिसीजंस हैं वो भी इफ़ और बट के साथ होने चाहिए। मुझे तो काफ़ी लोग लोगों ने मैसेज किए जी आप तो कह रहे थे कि मार्केट नीचे जाएगी, मार्केट तो ऊपर चली गई। चलें यार, कभी कभी कैलकुलेशन रॉन्ग भी होनी चाहिए। हम हम ऐसा थोड़ी करते हैं कि मैंने हमने जो कह दिया फिर उसके बाद हम उसके ऊपर स्टिक हो जाएं कि नहीं जी, और फिर उसको हम साबित करने की कोशिश करें। ये इंशाल्लाह चलते हैं कैंडल पर तो बात करते हैं। आ, उसके बाद ग्राफिकल व्यू को देखें आ, तो देखिए अब टेक्नोलॉजी सेक्टर जो है इसने थोड़ा इम्प्रूव किया है एज़ कंपेयर टू प्रीवियसली। अगर हम देखें गुज़िश्ता दो तीन दिन से जिस वक्त हम इसके ऊपर बात कर रहे थे तो टेक्नोलॉजी सेक्टर जो था वो थोड़ा सुकड़ रहा था और उसकी जगह जो है वो बाकी के जितने भी सेक्टर्स थे वो थोड़े इम्प्रूव हो रहे थे, जबकि आज ऐसी पोजीशन नहीं है और टेक्नोलॉजी सेक्टर जो है वो थोड़ा बेहतर हुआ है पहले की निस्बत, और इसमें थोड़ी सी कंटिन्यूटी भी जो है वो बज़ाहिर मुझे नज़र आ रही है। कमर्शियल बैंक्स बहरहाल फ़िलहाल अगेन डिप्रेस हैं और जो चीज़ें डिप्रेस होती हैं उनको भी ज़रा नज़र में रखना चाहिए। टॉप टेन सिंबल्स की बात करें, देखिए टॉप टेन सिंबल्स में अगर आप देखें तो वॉल्यूम जो है टीआरजी के अलावा सॉरी वर्ड कॉल में सबसे ज़्यादा जो है वो वॉल्यूम जनरेट हुआ एकदम से। देखिए जब मुख्तलिफ शेयर्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर जो डेली ट्रेड होते हैं, अब ये थोड़ी सी बात जो है ना इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं यहाँ पर आगे जाने से पहले। कुछ शेयर्स ऐसे होते हैं, लेकिन ट्रेड तो डेली होते हैं लेकिन उनके अंदर एक अनएक्सपेक्टेडली आपको मूव नज़र आती है जो कि वक्ती तौर पर मूव होती है। आ, ऐसे शेयर्स जो होते हैं उसमें अपॉर्चुनिटी क्या होती है? उसमें अपॉर्चुनिटी ये होती है कि जिस दिन वो आपको अच्छा वॉल्यूम दिखाएं उसकी कंटिन्यूटी जो है वो अगले एक या दो दिन तक उसका असर रहता है। तो ऐसी सूरत हाल में क्या करना चाहिए? ऐसी सूरत हाल में इधर उधर हो जाना चाहिए। आगे चलते हैं, सिंबल पोजीशन की बात करें, एडवांस के अंदर 48 परसेंट, रफली 49, डिक्लाइन के अंदर 45 परसेंट अनचेंज और जीरो वॉल्यूम 3.76 परसेंट। अब देखिए गुज़िश्ता दिनों जब इस वक्त हम इस चीज़ का जायज़ा ले रहे थे तो मार्केट के अंदर जो ज़ीरो वॉल्यूम था वो तकरीबन एक दिन हमने सेवन परसेंट तक भी देखा, जो कि ड्राई होते हुए वॉल्यूम की एक इंडिकेशन थी। आगे चलते हैं और बात करते हैं समरी की। समरी क्या कहती है? 115 डिक्लाइन के अंदर, 244 एडवांस के अंदर। वेरी गुड। ऑटोमोबाइल असेंबलर में काफ़ी अच्छी सूरत हाल है। ठीक है भाई। ऑटोमोबाइल एसेसरीज में देखें, लोड्स ने अच्छा परफॉर्म किया है एज़ कंपेयर टू अदर्स के। लोड्स दो तीन दिन से अच्छा परफॉर्म कर रहा है। केबल्स में हमारा वेव जिंदाबाद वन पॉइंट सेवन थ्री के साथ अपर कैप हुआ। लेट्स सी, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि अगले एक दो सेशंस जो है वो भी इसमें देखें, इसके वो राइट्स वगैरह आने हैं ना, तो उसका भी एक इम्पैक्ट अपनी जगह पर है। तो आप लोग अपना डिसीजन कर लीजिएगा कि आपने क्या करना है। जितने दोस्तों ने मेरे साथ राब्ता किया था, मैंने अपनी जो मेरी थोड़ी बहुत जिस तरह की भी कैलकुलेशन थी मैंने उनके साथ शेयर कर दी। सीमेंट सेक्टर देखिए, सीमेंट सेक्टर को जिस तरह से परफॉर्म करना चाहिए था उस तरह से ये परफॉर्म करता हुआ ना नज़र नहीं आ रहा। आ, जिस तरह से ये कहा गया कि इसकी पता नहीं कितने परसेंट जो है, आई थिंक सो कि फिफ्टी परसेंट तक भी इन्होंने कहा जी कि सेल ज़्यादा हुई है, तो फिर उसका एक इम्पैक्ट नज़र आना चाहिए था जो कि नज़र नहीं आया। बहरहाल आगे चलते हैं। केमिकल सेक्टर में नहीं देखिए, बात यह है कि अगर मैं इस वक्त अगर आप, मैं अपने आप को देखूं कि मैं इस वक्त किस एंड में हूं, तो सर मैं तो इस वक्त सेलिंग एंड पे हूं, सीधी सी बात है। मैंने आपसे पहले भी ये कहा था कि भाई मैं तो सेलिंग एंड पे हूं, मार्केट जो है वो मुझे अपॉर्चुनिटी फ्राहम कर रही है एंड I am selling. अभी मेरा बाय का कोई ख़ास मूड नहीं है। जैसे जैसे मार्केट मुझे अपॉर्चुनिटी फ्राहम कर रही है I am selling, और मेरे जो दोस्त अहबाब हैं वो भी तकरीबन सेलिंग पर ही है। अब ये देखें, इंजीनियरिंग सेक्टर और steel sector, sorry steel sector और सीमेंट सेक्टर जो हैं, ये चूँकि दोनों साथ साथ चलते हैं तो दोनों को ही आप देखें कि कोई ख़ास परफॉर्मेंस इनकी इतनी अच्छी नज़र नहीं आ रही जितने के रिजल्ट्स हमें बता रहे जा रहे थे कंस्ट्रक्शन के हवाले से। बहरहाल फर्टिलाइज़र सेक्टर अगेन डिप्रेस होने के मूड में है, कोई बात नहीं जी। देखें डिप्रेस होगा, जो सेक्टर डिप्रेस होता है उसके ऊपर नज़र रखनी चाहिए बगैर किसी को बताए हुए, समझा करें ज़रा बात को। आगे चलें जी, फूड सेक्टर गुड, सारा ही ऊपर।
वेरी गुड। ग्लास में अगर नीचे आ गए हैं, चलें ठीक है यार। ये देखिए अब मैं तकरीबन काफ़ी अरसे से आ, मैंने ग्लास के अंदर जो है वो ट्रेड नहीं किया, क्योंकि ग्लास जो है वो थोड़ा सा छलांगे लगा रहा था, तो छलांगे लगाने वाली इस वक्त पोजीशन है। आ, कम अज़ कम मैं तो अफोर्ड नहीं करता, बाकी आप दोस्तों का पता नहीं है। हम्म, बादशाह के शेयर फिर ऊपर, मुझे लगता है ये फिर पाँच सौ लगाएगा है। चलो कोई बात नहीं, लगाने दें, मेरे पास नहीं है। आ, यार ये कितने के चला गया? अच्छा अभी वहीं पे ही है। मुदारबे शुदारबे सारे नीचे, चलें गुड है यार। पाकिस्तान में आए हुए दो तीन दिन हो गए हैं, तो इंशाअल्लाह बस बहुत जल्द जो है आ, काम शुरू करेंगे। ऑफिस भी फिर साइट वगैरह सेलेक्ट करके फिर इंशाअल्लाह आपके साथ जो है ना वो आ, शेयर करेंगे लोकेशन वगैरह। फिर कुछ चीज़ें भी हैं वो भी इंशाअल्लाह वक्त के साथ साथ जो है ना वो शेयर करेंगे आपके साथ। पावर डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं जी, मार्केट इंशाल्लाह आपको एक ऊपर की झलक दिखा रही है, तो इससे आपको ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए। आ, बस यार और कुछ नहीं है, कुछ ख़ास नहीं है आज। आज वीडियो भी बस चूँकि मैं तीन चार दिन से वक्फे से बना रहा हूँ तो कोई मज़ा नहीं आ रहा। लेट्स सी कि आगे चलते हैं और कैंडल को देखते हैं कि कैंडल क्या कहती है। देखिए कैंडल के हवाले से ये आ, हमने आपको याद होगा कि मैंने ये एक ट्रेंड लाइन लगाई थी और ट्रेंड लगा लाइन लगाने के साथ दो चीज़ों को हमने डिस्कस किया था। पहली चीज़ जो थी वो हमने ये डिस्कस की थी कि जी इसको थोड़ा बड़ा कर लें यार। देखिए पहली चीज़ जो थी वो हमने ये डिस्कस की थी कि जी एक सूरत हाल तो ये हो सकती है कि कैंडल यहाँ बने, यहाँ बने, यहाँ बने एंड देन इसको क्रॉस कर जाए और यहाँ पर बने। अब देखिए इस कंडीशन के अंदर जो मार्केट है आ, फिलहाल तो वो नजर आ रही है एक चीज, लेकिन इसके साथ हमने <clears throat> एक चीज और जो थी अगर आपको याद हो तो वो ये डिस्कस की थी कि ये सूरत हाल भी हो सकती है, ये वाली।
आई होप सो कि ये उस वक्त मैंने कहा था कि आप इसको ज़रा सेव कर लीजिए। अब ये इस चीज़ का जो डिसीजन है कि क्या मार्केट जो है वो 46 की तरफ जा रही है कि या फिर ये 45,200 से वापसी का आ, को जो है वो इख्तियार करेगी। तो इस चीज़ का फैसला जो है ये मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह मंडे वाले दिन हो जाएगा, क्योंकि ये जिस वक्त हमने ट्रेंड लाइन लगाई थी उसके साथ हमने ये दो चीज़ें डिस्कस की थी और उसमें 39,000 का भी मैंने जिक्र किया था। देखें आ, देखते हैं कि इंशाल्लाह मंडे को मार्केट जो है वो किस मोड की तरफ जाती है, क्या वो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हमें क्लोजिंग देती है, तो फिर जो है वो तो हमारा टारगेट होगा नेक्स्ट 46 का। और ये बिल्कुल सेम टू सेम वही कैंडल्स हैं जो कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। देखते हैं जी मार्केट क्या करती है। मुझसे पूछें कि मैं क्या बाइंग कर रहा हूं, सर मैं बाइंग के मूड में बिल्कुल नहीं हूं। ये एक मेरी देखिए हर बंदे की जो ना एक अपनी पॉलिसी होती है, आ, अपना एक तरीका कार होता है और उसको उसी के मुताबिक काम करना चाहिए। आ, कुछ दोस्तों ने सवाल पूछा था कि जी आप इस चीज़ को एक्सप्लेन करें कि हर शेयर हर बंदे के लिए नहीं होता, तो इंशाल्लाह मैं उसके ऊपर जो है वो एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अगर हम आरएसआई की बात करें या जो दूसरे इंडिकेटर्स हैं, वो जो हमारा छोटा बच्चा एक, उसको मैंने इस्तेमाल किए हुए चंद दिन हो गए हैं, जिग जैग, वो क्या कहता है, वो शायद को थोड़ा हमारी इसमें हेल्प करे। राइट, अब ये देखिए इसने अभी जो है वो मार्केट का लो डिसाइड करना है, और लो डिसाइड किस वक्त होगा, जिस वक्त मार्केट ऊपर किसी एक ऐसे मुकाम पर पहुंचेगी जहां पर हम ऑलरेडी लाइन लगा चुके हैं। अब देखना ये है कि क्या मंडे वाले दिन मार्केट यहां से रिवर्सल लेती है या मार्केट, देखें अक्सर औकात क्वेश्चंस आते हैं जी कि रिवर्सल से आपका क्या मुराद है। देखिए इस चीज़ को एक थोड़ा सा ना ये एक समझ लीजिए कि यूनिवर्सल ट्रूथ ट्रूथ है। अगर मार्केट ऊपर जा रही हो जिस तरह गुज़िश्ता दो तीन दिन से जा रही है, और हम जो है उसके साथ एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं रिवर्सल का, तो इसका मतलब ये होगा कि मार्केट अब ऊपर से नीचे की तरफ आने आ सकती है, इसको कहते हैं रिवर्सल। और अगर मार्केट जो है वो नीचे जा रही हो और हम ये कहें कि जी मार्केट का रिवर्सल हो सकता है, तो इसका मतलब होता है ऊपर की तरफ। रिवर्सल का मतलब होता है इससे ऑपोजिट। तो ये प्लीज थोड़ा सा इसको यहाँ पर अंडरस्टैंड कर लें। तो मैं ये यहाँ पर ये कहना चाह रहा हूँ कि ये मंडे वाले दिन की जो कैंडल बनेगी वो डिसाइड करेगी कि क्या मार्केट जो है वो इसी ट्रेंड को फॉलो करते हुए 46 की तरफ जाती है या कि मार्केट का रिवर्सल स्टार्ट होता है। तो ये इंशाल्लाह फैसला होगा मंडे वाले दिन। आ, उसके बाद आगे चलें, जरा आरएसआई को देख लेते हैं कि वो क्या कहती है।
आरएसआई का ट्रेंड भी बहरहाल ऊपर की तरफ है, देखते हैं इस वक्त 52 पे है, that's not going to be a 70, लेकिन इसका जो एंगल है वो इतना बुरा नहीं है। आरएसआई बहरहाल आपकी कैंडल्स को सपोर्ट कर रही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या यहाँ पर बाइंग करनी चाहिए या नहीं? तो अगर मुझसे पूछेंगे तो नहीं। <laughs> ठीक है ना। देखिए हर बंदे की अपनी पॉलिसी है सर, आप अपने हालात के मुताबिक अपना फैसला करें, हमने अपने हालात के मुताबिक अपना फैसला करना है। आ, बाकी मैंने आपसे ये गुजारिश की थी कि अभी फ़िलहाल जो है वो हमारी जो प्रीमियम इनहेंस सर्विस है उसमें अभी हम मज़ीद क्लाइंट नहीं ले रहे और स्टिल नहीं ले रहे। इंशाल्लाह जब दोबारा शुरू करेंगे तो आपके साथ डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो काफ़ी ठंडी बनी है, इंशाल्लाह एक दो दिन में गर्म हो जाएगी। तो इसी के साथ गुजारा करें जी, फीडबैक दें और फिर इंशाल्लाह जो है वो आपके साथ राब्ता भी किसी पाकिस्तानी नंबर से भी इंशाल्लाह करने की कोशिश करेंगे। आ, कोई सवाल हो तो आप यूट्यूब पे पूछ लिया करें, facebook के ऊपर कमेंट ना किया करें। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।